दोस्तों ये चुहा कोई साधरन चुहा नहीं है क्योंकि इसके शरीर पर कांटे पाये जाते हैं एक या दो नहीं पूरे छे से साथ जार कांटे यही कांटे इसे शिकारी जानवरों से बचाने में मदद करते हैं किसी भी प्रकार का खत्रा होने पर यह बिल्कुल कांटे दार गेंद बन जाता है दरासल यह कांटे इसके शरीर पर पाये जाने वाले एक तरह के बाल होते हैं जो लोहे की कील की तरह मजबूत होते हैं अगर ये काटे किसी इंसान को चुप जाते हैं तो उसकी जान पर बनाती है दोस्तों ये चुहा सच में आपको करोनपती बना सकता है लेकिन कैसे जानने के लिए वीडियो आखरी तक जरूर देखें अगर आपको ये वीडियो थूथन तथा महज दो या तीन सेंट्री मिटर की पूंच वाले इस चुहे को जाव चुहा कहा जाता है साही परिवार से संबंध रखने वाला ये प्राणी रात में सक्रिय होता है और बिलों से बाहर आकर भोजन तलास करता है इसका मुख्य भोजन कीड़े मकोड़े वा इसके अलावा फसलों की जड़ों तथा अनाज के दानों को भी ये प्राणी अपना आहार बनाता है दोस्तों ये चुहा तेज नहीं दोड़ सकता साधरन चुहों की तरह नहीं साफ देख सकता है लेकिन इसके पास एक विशेश खासियत जरूर होती है जिससे ये शिकारी जानवरों से खुद की रक्षा करता है खत्रा महसूस होने पर ये गेंद बन जाता है अब कोई भी शिकारी जैसे इस पर मुह मारता है इसके काटों से घायल हो जाता है यहां तक खतरनाक माने जाने वाले जानवर जैसे बाग भालू सेर सर्प नेवला मोनिडर लिजाड भ चुहों की भारत में तीन प्रजातियां पाई जाती हैं जबकि पूरे बिश्व में सत्रा प्रजातियां पाई जाती हैं जाओ चुहा भारत में मुख्य रूप से राजस्थान के जंगली वर रेगिस्तानी इलाकों में पाया जाता है हलांकि इसकी उपस्तिती पूरे करते हैं वहां इनके शिकार पर पाबंदी है कि इन्हें पकड़ने बेचने मारने पर कठोर सजा का प्राउधान भी है लेकिन कुछ लोग अवेद तरीके से इनके मांस और कांटों के लिए इनका शिकार करते हैं इनके कांटों का प्रयोग तंत्रमंत्रवा वशी करण इत्याद कर्मकांडों में तांत्रिकों द्वारा किया जाता है गाउं में इस कांटेदार चुहे को लेकर सैकड़ों कहानिया कही जाती हैं कहा जाता है कि जहां ये चुहा रहता है उसके आसपास गड़ा धन मौजूद होता है और इसके साथ कांटों को अपने घर में रखने पर विक्ति अचानक ही करोनपती बन जाता है दोस्तों यह तो कहानिया हैं लेकिन सच में इसकी कीमत लाकों रुपए होती है इसलिए कुछ लोग इसकी तसक्री करके बिदेशों में बेचते हैं क्योंकि इसके मांस सब्सक्राइब कानून 1932 के तहत इस कांटेदार चुह का शिकार करना इसे पकड़ना बेचना वा पालना एक संगीन अपरात माना गया है जो भी तीस जीव को पकड़ते बेचते पालते पाया जाता है उसके खिलाफ गयर जमानती वारंट जारी करके जेल भेजा जाता है इ लेकिन अपने देश में इसे कोई दस रुपे में भी नहीं खरीदेगा कुद्रत का बनाया हुआ यह अजीवो गरीब जीव खात दे स्रिंखला का एक अभिन नंग है जो फसलों में लगने वाले खीड़े मकोरों को खाता है इसको शिकारियों और अबयत तसकरों से बचान इस बिलुप्त होते हुए जाओ चुहे को बचाया जा सके वीडियो को लाइक करें हमसे जुड़े रहने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें